जय हिंद फ्रेंड्स, हमारी Yoddha Series चल रही है जिसमें हम 10 दिन के अंदर आपकी class 10th की पूरी ज्योग्राफी और पूरी पॉलिटी करने वाले थे। अब उसी कड़ी में हमारा अगला chapter है chapter 7, नहीं chapter 4 पॉलिटी का। और सुनो, इसका मैंने एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप जाके उसको देख सकते हो। इसमें हम Important Questions डिस्कस करेंगे इस chapter के। सीधे स्टार्ट करते हैं MCQ type questions. Who among the following recognise political parties in India? हमारे देश में political parties को कौन रिकॉग्नाइज करता है? Election commission. In which of the following states Shiv Sena exist as a regional party? किसमें शिवसेना एग्जिस्ट करती है? महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में। हम्म? Uh, what is a signed document submitted to an officer regarding her personal information? किसकी? पॉलिटिकल कैंडिडेट की। कौन क्या होता है वो डॉक्यूमेंट? एफिडेविट होता है। हमने डिस्कस करा था इसके बारे में डिटेल में जब मैंने आपको chapter एक्सप्लेन करा था, ठीक है। Which of these alliance were then in 2004 parliamentary election in India? कौन सी अलायंस थी 2004 में? यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, ठीक है। ये यूपी की अलायंस थी, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, ठीक है। Who is the founder of Bahujan Samaj Party? उस बहुजन समाज पार्टी के फाउंडर कौन थे? कांशीराम। हम्म, ये, अ, which, uh, give the meaning of alliance. Alliance का मतलब क्या होता है? Several, when several parties in a multi-party system join the purpose of, uh, contesting elections and winning power. स-, कुछ पार्टीज मिलके एक अलायंस फॉर्म करती हैं, एक ग्रुप फॉर्म करती हैं पार्टीज का, और इन किसमें एक मल्टी पार्टी सिस्टम वाली कंट्री में, हाँ जैसे हमारे भारत हो गया, और वो साथ में अपनी अलायंस बना के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती हैं और जीतती हैं। और जीतने के बाद अगर जीत गई तो, जीत गई तो जो पावर होती, पावर मिलती है फिर उसको शेयर करती हैं आपस में। आइडेंटिफाई दी, uh, एक बात और सुनो, अलायंस क्या होता है? अलायंस इलेक्शन जीतने से पहले, और अगर इलेक्शन जीत गया तो वो, तो वो कहलाएगा कोलिजन। हम्म, इलेक्शन जीतने के लिए अलायंस साथ में मिलकर संगठन बना रहे हैं, वो होता है अलायंस, ठीक है। और कोलिजन मतलब क्या कि अपन साथ में मिल-, अपन सब अलग-अलग जीत गए, अब अपने जीत गए, अपन को मेजोरिटी हासिल नहीं हो पाई, तब जाके फिर अपन मिलते हैं, वो होता है Coalition. Okay, identified the party formed in 19, आपको ये डाटा याद रखना है। आपको बस मेरा उद्देश्य ये है M C M C Q question से कि आपको पूरा chapter रिवाइज हो जाए। हम्म, जो 1925 में बनी थी और जो बिलीव करती है मार्क्सिज्म और लेनिज्म को और सेकुलरिज्म एंड डेमोक्रेसी में, ठीक है, और अपोज कर दिए, अपोज करती है कम्युनिज्म को और सेक्शनिज्म को, यानी बंटवारे को अपोज करती है। कौन सी party? Communist party of India. हम्म, ये दोनों आप ध्यान रखना पॉइंट्स। आगे बढ़ते हैं, आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस ख़त्म हो चुके हैं। अब आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस जो कि आपसे ऐसे पूछ सकते हैं कि explain that what is this, what do you mean by ruling party, what do you mean by one party system, ऐसे आपसे पूछ सकते हैं। तो ये दो, दो मार्क्स के क्वेश्चन आपके आ सकते हैं, डिस्कस करते हैं इनको। चलिए, partisanship, a person who strongly committed to a party group और फैक्शन, पार्टी का हो, ग्रुप का हो, फैक्शन का हो, जो उसके लिए स्ट्रांगली कमिटेड है कि मैं इसको ही वोट दूँगा अपना। Partisanship is marked by tendency, uh, to take a side and inability to take balance view on issue. अगर वो सोचता है कि वो पर्सन जो पार्टीशन, जो पार्टीशन हो चुका है, वो पर्सन क्या सोचता है कि मेरी पार्टी जो करेगी सही करेगी, बस वो ये नहीं देखता कि वो न्यूट्रल हो ही नहीं पाता वो पर्सन कि ना मेरी पार्टी ने इस मुद्दे पर गलत डिसीजन लिया है, नहीं मेरी पार्टी है वो सब मुद्दों पर सही डिसीजन लेगी। ये होती partisanship. Ruling party, party, uh, contest election and, uh, they political party and that political party which gets the majority and forms the government is known as ruling party. यानी जिसने गवर्नमेंट बना ली और जो इलेक्शन जीत चुकी है, मेजोरिटी जिसके हाथ में है, वो होती है रूलिंग पार्टी। जैसे कि अभी एग्जांपल दूँ तो अभी तो बीजेपी, और पहले के एग्जांपल दूँ तो कांग्रेस, और बीच में भी कोई और पार्टी आई हो तो शायद मुझे पता नहीं। आगे बढ़ते हैं। One party system, a, a system where only one party dominates the political sphere and it is allowed to control and run the government. एक ही पार्टी होती है, जैसे कि एग्जांपल देता हूँ चाइना, जिसमें सिर्फ एक ही पार्टी होती है क्योंकि यहाँ पर नेसेसिटी नहीं होती। Necessity is the mother of invention. <coughs> धीरे धीरे बोल के मेरा गला खराब हो गया, अभी तुम तो स्पीड तेज करोगे ना। <coughs> वन पार्टी सिस्टम, अ, जिसमें एक ही पार्टी होती है क्योंकि इसमें नेसेसिटी नहीं होती। क्या नेसेसिटी? डाइवर्सिटी नहीं है, तो उसके लिए एक ही पार्टी सफिशिएंट होती है। Two party system, a system where, uh, the power usually change between two main parties. बड़ी और भी पार्टीज होती हैं, सेवरल अदर पार्टीज में एग्जिस्ट हो सकती हैं, but contest election and wins, कुछ सीट्स भी जीती, जीत सकती हैं वो पार्टीज, जैसे नेशनल, नेशनल लेजिस्लेचर में भी कुछ सीट्स जीत सकती हैं वो पार्टी, बट मेनली जो कॉम्पिटिशन होता है वो दो डोमिनेंसिंग पार्टीज के बीच में होता है, इसलिए हम इसको कहते हैं two party system.
Multi party system, it several parties compete, if several parties, बहुत सारी पार्टीज कम्पीट करती हैं और and more than two parties have a reasonable chances of coming to power either on their own strength or in the alliance with other parties and we call it multi party system, जिसमें बहुत सारी पार्टीज कंटेस्ट करती हैं और सभी के जीतने के चांसेस होते हैं। ऐसा नहीं कि कोई दो पार्टी या फिर तीन पार्टी। यहाँ पे डिफरेंस क्या है इनके बीच में, यहाँ पे कंफर्म है कि इन दोनों पार्टी में से ही एक पार्टी बनेगी, यहाँ पे कंफर्म नहीं है, यहाँ पे कोई भी पार्टी आ सकती है, बस वोट चाहिए, आप कोई भी पार्टी, आप काम करो, जनता आपको वोट देगी, आप कोई भी पार्टी में आ सकता है। हम्म, notes आप लेते चलो, screenshot. National party, political party which give a national wide presence and qualifies the six percent of total votes of Lok Sabha या फिर या फिर या फिर असेंबली इलेक्शन में भी सिक्स परसेंट ले आए चार स्टेट्स के, तो अभी आप नेशनल पार्टी कहला दोगे। पहला क्राइटेरिया आपने फुलफिल कर दिया। Second criteria, win at least four seats in Lok Sabha is known as national party, like BJP, INC, BSP, यानी बीएसपी, बीएसपी का आप मुझे फुल फॉर्म बताओ। हाँ, स्टेट पार्टीज, स्टेट पार्टी या फिर इसको हम रीजनल पार्टी भी कहते हैं और इसको हम रिकॉग्नाइज political party भी कहते हैं। रिकॉग्नाइज मतलब क्या है, इसको इलेक्शन कमीशन, कमीशन ने खुद से रिकॉग्नाइज करा है कि आप बड़ी पार्टी हो और आपको मैं आपका एक सिंबल फिक्स कर देता हूँ। जैसे कि बीजेपी का सिंबल है लोटस और, और इसका क्या है, हाँ पंजा, और इसका मुझे नहीं पता, आप बताओ। ठीक है, इसको और स्टेट पार्टीज़ को हम रीजनल पार्टी कहते हैं क्योंकि ये किसी स्पेसिफिक रीजन में होती हैं। Political parties which have a presence over a specific region और state and qualify secure at least six percent total votes उस लेजिस्लेचर के, उस स्टेट के लेजिस्लेचर के सिक्स परसेंट वोट इसके पास होते हैं, इस पार्टी के पास। और, और, और दो सीट्स होती हैं लोकसभा में, नहीं दो सीट्स होती हैं, हाँ स्टेट लेजिस्लेचर में कम से कम दो सीट्स होती हैं, तब जाके पार्टी कहलाती है स्टेट पार्टी। दो क्राइटेरिया हैं, एक तो वोट वाले और एक सीट्स वाले, आप देख लेना। आगे बढ़ते हैं। Defection, defection it means changing party alliance from its from the party और on which a person got elected to a different party. अपनी पार्टी से जीत गए, मैं हूँ, मैं, मैं मान लो मैं आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट हूँ, मैंने अपनी आम आदमी पार्टी से मैंने दिल्ली की सीट जीत ली, उसके बाद फिर मैं दिल्ली की किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी की सीट जीत ली, उसके बाद फिर मैंने बीजेपी के साथ हाथ मिला लिया। ये क्या होगा, डिफेक्शन, यानी अपनी पार्टी छोड़ देना इलेक्शन जीतने के बाद, दल बदल लेना, इसको हम हिंदी में कह सकते हैं। एफिडेविट, एफिडेविट क्या होता है, it is a signed document submitted, हमने पढ़ा अभी, हमने एमसीक्यूज में पढ़ा था ये। It is signed document submitted to an officer, कोई भी ऑफिशियल ऑफिसर जो कि इलेक्शन कमीशन के द्वारा अपॉइंट किया गया हो, where a person making a sworn statement regarding his personal information, जैसे कि उसने उसके ऊपर कोई केस तो नहीं है या उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं वो सब। हम्म, अलायंस अलायंस या फिर उसको हम फ्रंट भी कह सकते हैं, where a several parties in a multi party system come together in a coalition and wins they from form a alliance. देखो मैंने आपको बताया ना अलायंस क्या होता है, मतलब मिलके हम इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। और कोलिजन मतलब क्या कि मेजोरिटी नहीं आ पा रही तो फिर सब लोग मिल जाओ, पावर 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 गेन कर लो, ऐसा। हाँ, अब हम देखते हैं short answer type questions. What do you understand by political parties? Explain their components of a political party. Political party से आप क्या समझते हैं? आपको देखो, आपको सीधी सटीक डेफिनेशन यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। Political party is an organisation of people who come together to contest a election and control political powers. Group है पीपल का या फिर ऑर्गेनाइजेशन है लोगों की जो कि मिलती है आपस में मिलके ये इलेक्शन इलेक्शन लड़ते हैं और पावर गेन करते हैं। कैसे लड़ते हैं? अपने कैंडिडेट्स को किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से टिकट देके ऐसे लड़ते हैं, ठीक है। There three components of political party, उनके लीडर्स, उनके एक्टिव मेंबर्स और तीसरा उनके फॉलोअर्स, ठीक है। What is the role of opposition in democracy? Democracy में अपोजिशन का क्या रोल है? बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट। सुनो, आप पहले इंट्रोडक्शन दो कि एक अच्छी डेमोक्रेसी के लिए होना चाहिए कि कोई ना कोई अपोज करे गवर्नमेंट जो कोई भी लॉ बना रही है तो कोई ना कोई उस लॉ को चेक करने वाला होना चाहिए, बैलेंस ऑफ पावर होना चाहिए। अगर बैलेंस ऑफ पावर नहीं होगा तो फिर जो रूलिंग पार्टी है वो अनकंट्रोल वे में कुछ भी लॉ बनाएगी और उसको कोई चेक करने वाला नहीं होगा। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट है बट फिर भी एक अपोज करने वाली पार्टी होनी चाहिए। हम्म, ये हो गया इंट्रोडक्शन। आप थोड़ा शॉर्ट में लिखना। Losing party party play the role of opposition. जो लूज कर जाती है, जो इलेक्शन मतलब जो सेकंड मेजोरिटी पार्टी होती है वो अपोजिशन पार्टी बन जाती है। Check on the rule of government, ठीक है, मैंने आपको बताया। It provide alternative option and mobilise opposition to the government. ये एक अल्टरनेटिव ऑप्शन मतलब क्या कि अगर तुम अगर अच्छे से काम नहीं करोगे तो फिर हम पावर में आएँगे, ऐसा। हम्म हाँ। How political parties shape public opinion. Political party कैसे पब्लिक ओपिनियन को शेयर करती हैं? देखो ऐसा होता है कि associate with political parties and lack of lacks of members and opinion crystalline so that on the lines political parties. देखो मेरी बात सुनो, political parties कैसे पब्लिक ओपिनियन को शेयर करती हैं? कुछ लोग होते हैं कि वो अपनी पार्टी को अच्छा, एक मिनट यार मच्छर काट रहे हैं। लोग अपने आप को उस पार्टी से एसोसिएट करने लगते हैं। लोग सोचते हैं कि लोगों को नहीं पता कि एजुकेशन क्या है, लिटरेसी मतलब लिटरेसी वगैरह नहीं है और हेल्थ वगैरह चीज़ें, या फिर लोग ये सब चीज़ें नहीं समझते। लोग सुन समझते हैं कि हाँ ये पार्टी है, ये पार्टी है, मतलब सोचते हैं ना अच्छा तू बीजेपी का अच्छा मैं कांग्रेस का हूँ, अच्छा है, अच्छा अच्छा। लोग पार्टी से अपने आप को एसोसिएट करते हैं, लाखों लोग। और opinion crystalline so that on the lines party party shape.
पार्टीज़ क्या करती है, उन्हीं उन्हीं लोगों के, उन्हीं लोगों को अपने समर्थन में लेने की कोशिश करती हैं। ठीक है, आप बुक रीड करना, आपको ये थोड़ा और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Explain multi party system and what are the advantages and why India adopted. अब मल्टी पार्टी सिस्टम क्या है मैंने आपको भी बताया। आप देखिए यहाँ पर इसमें बहुत सारी पार्टीज होती हैं और सभी के फेयर चांसेस होते हैं जीतने की। हम्म, ठीक है, मल्टी पार्टी सिस्टम में क्या होता है, एक से अधिक पार्टीज होती हैं, सभी के फेयर चांसेस होते हैं जीतने के, और अगर नहीं जीत पाती हैं तो फिर वो कोलिजन बना लेती हैं या फिर अपनी जीतने से पहले ही अलायंस बना लेती हैं। हम्म, मल्टी पार्टी सिस्टम हो गया। और क्या एडवांटेजेस हैं कि अगर किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, जैसे कि भारत, चाइना में डाइवर्सिटी नहीं है, इसलिए वो वन पार्टी सिस्टम अडॉप्ट करता है। हमारे यहाँ पर नेसेसिटी है, क्या नेसेसिटी है कि हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, तो इसलिए अकोमोडेशन ऑफ डाइवर्सिटी के लिए मल्टी पार्टी सिस्टम बहुत ज़्यादा अच्छा कारगर साबित हो सकता है। India is a full of diversity. हम्म, मैंने आपको शॉर्ट्स में दिए हैं, आपको खुद से आंसर बनाने हैं। मैं आपको बस एक पॉइंट दे रहा हूँ क्योंकि आपको आंसर अल्टीमेटली आपको पेपर में जाके खुद से ही लिखना है, आप रट के नहीं जा रहे हो। ठीक है, differentiate between two party and multi party system. Two party system and multi party system. A system where the power usually changes between two parties, hmm, and when more than two parties have a reasonable changes and of coming to power and we call a multi-party system, जिसमें चांसेस हैं कि चेंजेस नहीं, चांस क्या है, हाँ चांसेस कुछ और है यहाँ पर। ठीक है, जहाँ पे फेयर चांसेस हैं कि ये ना कई दो से अधिक भी पार्टीज आ सकती हैं पावर में, ठीक है, वो कहलाता है multi party system. Several other parties में exist but mainly two parties dominant in political arena. राजनीति में और भी पार्टीज हो सकती हैं बट दो पार्टीज ही डोमिनेट करती हैं। आपको लगता होगा इंडिया भी इसमें है, बट नहीं, इंडिया में और भी पार्टीज हैं। देखो यू आम आदमी पार्टी और नीचे और भी पार्टी, ओबीसी वाली party. Diversity can be accommodated by them and they can partially accommodate diversity, partially accommodate करती हैं बस। यूएसए, यूके और India. Different between national and state parties. National parties कौन होती हैं, स्टेट पार्टीज क्या होती हैं, डिफरेंट वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। Influences is all over the country. हाँ, influence is limited to a state या फिर या फिर नम, कुछ फ्यू स्टेट्स में इन्फ्लुएंस हो सकता है। और रिकॉग्नाइज्ड पार्टी, ये इसको हम रिकॉग्नाइज्ड पार्टी कहते हैं क्योंकि इसको रिकॉग्नाइज किया गया है इलेक्शन कमीशन ने। क्यों करा है?
क्योंकि ये एक लार्ज स्केल पार्टी है और उसको इसके सिंबल्स कुछ फिक्स कर दिए गए हैं, इसके कुछ स्पेसिफिक फीचर कर दिए गए हैं, इसलिए हम इसको रिकॉग्नाइज पार्टी कहेंगे, इसको हम रीजनल पार्टी कहेंगे क्योंकि ये किसी एक रीजन में है। Six percent of total votes of Lok Sabha और assembly election and win at least four seats in Lok Sabha. Criteria देखो, इसके लिए दो क्राइटेरिया है, इसके लिए भी दो क्राइटेरिया है। सिक्स परसेंट या तो लोकसभा में टोटल वोट्स ले लो या फिर स्टेट असेंबली में वोट्स ले लो, इन दोनों में से एक चीज़ कर दो। और दूसरा क्राइटेरिया है चार सीट्स चाहिए लोकसभा में, इसमें दो सीट्स चाहिए उस स्टेट लेजिस्लेचर में और plus six percent total votes चाहिए उसी लेजिस्लेचर के। हम्म, इसमें ये पार्टीज़ के एग्जांपल हैं बीजेपी, आईएनसी, बीएसपी, आम आदमी पार्टी और ये राष्ट्रीय क्या लिखा है जम जमाता दल और शिवसेना, ये सभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Examine the objectives of NCP and what did what did it became a member of United Progressive Alliance. क्या ऑब्जेक्टिव्स थे एनसीपी के? देखो, advocate democracy and Gandhian secularism and you equal social justice, ये थे ऑब्जेक्टिव्स। और कब वो सेपरेट हुई थी यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस से 2004 में। और एक और पॉइंट है, सॉरी मैं भूल गया था, higher post to be limited to natural born citizen. इनका ये कहना था कि कांग्रेस में जो हायर पोस्ट है, जो बड़ी लीडर वाली पोस्ट है, वो किसी योग्य व्यक्ति को नहीं मिल रही है, इसलिए हम उससे अलग हो रहे हैं। ठीक है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस से हम अलग हो रहे हैं और हम अपनी एक सेपरेट पार्टी बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो जो बच, जो बच्चे हैं, जो सन और डॉटर हैं किसके लीडर के, वो पार्टी में आ रहे हैं, वो ली, वो लीडर बन रहे हैं, ना कि किसी योग्य व्यक्ति को पार्टी के लीडर बनाया जा रहा है। ठीक है, 2004 में हुआ था ये। और write a short note on any of the political party, किसी भी political party के ऊपर शॉर्ट नोट लिखी है, बट मैंने आपको सारी पार्टीज के ऊपर शॉर्ट नोट लिख के दिखाया है। अभी देखते हैं हम, अभी इसका एग्जाम देखो, आपको मेरी बात ध्यान रखो, आपको सबसे पहले हर पार्टी का फाउंडर लिखना है और उसका ईयर लिखना है, कब वो फॉर्म हुई थी। ठीक है, फिर दूसरा उसका सिंबल लिखना है, तीसरी उसकी आइडियोलॉजी लिखनी है, और चौथी चीज़ आप ये भी लिख सकते हो कहाँ पे वो रीजन, कहाँ पे वो पार्टी है। अगर पूरे कंट्री लेवल पे तो फिर बात ही अलग है, अगर वो कुछ स्पेसिफिक रीजन होंगे ना जहाँ पे वो पूरे डोमिनेंस में हो, आप वो लिख सकते हो। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस 1998 में फाउंड हुई थी। इसके फाउंडर थे ममता बनर्जी। ये बेस्ड है बंगा, वेस्ट बंगाल वाले क्षेत्र में, और इसको हम नेशनल 2006 में इसको नेशनल पार्टी रिकॉग्नाइज कर दिया गया था। इसने क्राइटेरिया फुल कर दी, फुलफिल कर दिए होंगे इसलिए, है ना। Committed secularism and federalism, secularism और फेडरलिज्म को सपोर्ट करती है ये, और क्योंकि पार्टी जो लोकल लेवल पे भी पावर डिवाइड होनी चाहिए, इसमें विश्वास रखते हैं, इसमें विश्वास रखती है पार्टी। और सेकुलर यानी धर्मनिरपेक्ष होनी चाहिए स्टेट, और also have presence in Arunachal Pradesh and Manipur and Tripura. हम्म, आगे बढ़ते हैं। बहुजन समाज पार्टी बीएसपी, इसका फुल फॉर्म मैंने आपसे पूछा था, नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन एटी फोर में इसकी फाउंडेशन हुई थी और इसके फाउंडर थे Kanshi Ram. And party symbol क्या है? एलिफेंट। मैंने आपको, चलो आप इसको मुझे सिंबल बताना आप मुझे, ठीक है। मैं आपको हिंट देता हूँ, रंग रेड कलर है तृणमूल, तृणमूल कांग्रेस का। आप मुझे सिंबल बताना, रेड और वाइट और ग्रीन कलर कुछ ज़्यादा आ रहा है। हाँ हाँ देखो देखो, ठीक है। इस पार्टी का सिंबल है एलिफेंट और प्रेजेंट इन बहुजन और रिप्रेजेंट किसको करती है? बहुजन समाज को करती है, आदिवासी, दलित और ओबीसी और जो रीजन जो आदिवासी हैं दलित से उनको सपोर्ट करती है, उनको रिप्रेजेंट करती है पार्टी। और drawn inspiration from Shahu ji Maharaj और महात्मा गांधी और Jyotiba Phule, Periyar R Naicker, Periyar R Naicker, इन सभी से इंस्पिरेशन लेती है पार्टी। और मेनली बेस्ड कहाँ पर है? यूपी प्रेजेंट, आज का जो मध्य प्रदेश है वो छत्तीसगढ़ और दिल्ली और उत्तराखंड और पंजाब वाले क्षेत्र में इस पार्टी की बहुमत है, मतलब बहुमत तो नहीं, मतलब है प्रेजेंस है, ठीक है। भारतीय जनता पार्टी जो कि अभी रूलिंग पार्टी है बीजेपी, 1980 में इसका फाउंडेशन हुई थी, बनी थी और फाउंडर थे इसके Shyam Prasad Mukherjee. And the party symbol क्या है? लोटल है, लोटस है और यानी कमल का फूल। Wants to build modern Indian by drawing. एक मॉडर्न भारत इनको बनाना है। कैसे? इंस्पिरेशन किससे लेती है? इन जो पुराना हमारा भारत की संस्कृति रही है, कल्चर रहा है और जो पुरानी वैल्यूज़ थी उनसे। और कल्चरल नेशनलिज्म यानी Hindutva is an important elements in its conception. Hindutva या जो पूरा जो पुराना कल्चर रहा है भारत का, उसको एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट यानी इंपॉर्टेंट तत्व, इंपॉर्टेंट परमाणु मान के चलती है पार्टी, यानी इंपॉर्टेंट एलिमेंट मान के चलती है पार्टी। और इंडियन नेशनलिज्म यानी हमारे राष्ट्र को, राष्ट्र की चेतना को बढ़ाने की कोशिश करती है। Wants a uniform code for all the individuals, सभी इंडिविजुअल्स के लिए यूनिफॉर्म कोड होना चाहिए। हम इसके बारे में इतना ज़्यादा क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि ये रूलिंग पार्टी है अभी। प्रिंसिपल प्रिंसिपल ऑपरेशन party in 2004 and the ruling party in 2014 नाउवर्ड्स। 2014 से अभी तक रूलिंग पार्टी है और 2004 में भी इसकी थोड़ी बहुत प्रेजेंस थी, ठीक है। और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी इसको सी बी आई एम भी कहते हैं। 1940, ये आपको आगे कन्फ्यूजन ना हो, आप अभी इसको ध्यान से समझो। सी बी आई एम आगे एक और है इसका ऐसी नाम वाली, कंफ्यूज मत होना। नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन में इसकी स्थापना हुई थी। बिलीव करती है मार्क्सिज्म एंड लेनिज्म में and the party symbol is hammer and sickle. Sickle यानी हसिया और हैमर यानी हथौड़ा। आगे एक और ऐसी मिलती जुलती है, आप कन्फ्यूज मत होना। और support secularism and democracy and operation in imperialism imperialism को छोड़ती, छोड़ के डेमोक्रेसी और सेकुलरिज्म को सपोर्ट करती है और disprove of the free inflow और फॉरेन कैपिटल्स। फ्री इनफ्लो ये इंडस्ट्रियलाइजेशन को सपोर्ट करती है और ये फ्री इनफ्लो होना चाहिए कैपिटलिज्म का और strong supports in West Bengal और त्रिपुरा और केरला वाले क्षेत्र में। हाँ, communist party of India. Indian National Congress यानी जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है हमारे देश की वो इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी 1885 सबसे पुरानी पार्टी है, इसकी स्थापना हुई थी, oldest party and sought to sought to bold sought to build a secular democratic India. इनको एक सेकुलर यानी एक एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाना है इनको। And the party symbol is palm with five fingers. ये पार्टी का सिंबल मैं आपका अपने हाथ से दिखा सकता हूँ, ठीक है, यानी पाम यानी जो जो हथेली होती है वो पांच फिंगर के साथ। एंड सपोर्ट करती है सेकुलरिज्म को और welfare of the weaker section, जो वीक सेक्शन है उनके वेलफेयर को सपोर्ट करती है। और प्रिंसिपल क्या है इसका, political party में presently and principal operation party and may took the Sabha presently. हाँ, एनसीपी यानी नेशनल कांग्रेस पार्टी 1999 में इसकी स्थापना हुई थी और इसकी इसकी सिंबल है घड़ी और sports democracy and Gandhian secularism और equality social justice and federalism को सपोर्ट करती है। And want high officers in government and government and confirmed to natural, जो नेचुरल बॉर्न सिटीजन है उनको ज़्यादा उनको प्रायोरिटी ना दी जाए, मतलब उनको अगर वो योग्य है तो देनी चाहिए और अगर ऐसा अगर योग्य नहीं है तो फिर जो योग्य व्यक्ति है उनको प्रायोरिटी देनी चाहिए। एंड सिंस इन मेघालय, महाराष्ट्र और मणिपुर वाले क्षेत्र में इसकी, मैंने आपको ये बताया ना ये किसी क्यों कैसे सेपरेट हुई थी, यूनाइटेड प्रोविंस प्रोग्रेसिव अलायंस से, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस से 2004 में सेपरेट हुई थी, ध्यान करो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। Communist party of India CPI, ये सीपीआई है वो सीपीआई एम थी, इसकी स्थापना 1925 में हुई है और पहले हुई है। Believes in Marxism and Leninism and secularism and democracy and opposed to secular section and communism, communism और सेक्शनिज्म को सब अपोज करती है। And the party symbol is sickle and grains, यानी हसिया और जो ग्रेन्स यानी जो होती है ना जो खेती, मतलब जो खेत अनाज, ठीक है अनाज। और the promote the interest of working class and farmers and poor, इनको सपोर्ट करती है। आप देख ही सकते हो हसिया और ग्रेन्स हैं। And significant present in Kerala, Andhra Pradesh और तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल वाले क्षेत्र में है। और Why is the why is a lack of internal democracy within the political party in India and explain with example. Lack of internal democratic internal democracy मतलब क्या कि एक पार्टी के अंदर ही जो बड़े लीडर्स हैं वो सारे डिसीजन ले रहे हैं और छोटे लीडर्स की बात नहीं सुनी जा रही है। Concentration of power in one of the few leaders alone top, जो बड़े लीडर्स हैं वही अपने आप में डिसीजन ले लेते हैं और ordinary member of the party do not get significant information, उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती छोटे लीडर्स को। And these who are disagree find it difficult to accommodate and personally loyalty to leaders and became more important. जो इनकी पर्सनल पहचान है बड़े लीडर्स से वो उनकी उनकी इंपॉर्टेंस होती है पार्टी में, और जिनकी पर्सनल पहचान नहीं है जो कि जनता को रिप्रेजेंट तो कर रहे हैं क्योंकि वो लीडर हैं, बट उनकी बड़े लीडर से पहचान नहीं है तो फिर वो उनकी कोई सुनता नहीं पार्टी के अंदर। एक्सप्लेन एनी थ्री फीचर्स या फिर एफर्ट्स मेड बाय रिफॉर्म, कैसे हम रिफॉर्म कर सकते हैं। एंटी डिफेक्शन लॉ, यानी एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया था जिससे हम, एक सेकेंड, हम्म, क्या क्या तीन एफर्ट किए गए पार्टीज़ को सुधारने के लिए। ये जो पार्टी के अंदर क्या क्या कमियाँ हैं उनको आप मैं एक लॉन्ग क्वेश्चन में बताऊंगा, बट जो कमियां हैं उनको सुधारने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया था, जिससे मतलब क्या था कि जो लोग दल बदल लेते हैं ना वो दल ना बदल पाएँ पार्टी जीतने के बाद, यानी इलेक्शन जीतने के बाद जो लोग दल बदल लेते हैं वो इनस्टेबिलिटी लाते हैं पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में, वो इनस्टेबिलिटी ना ला पाए, यानी वो दल ना बदल पाए इलेक्शन जीतने के बाद। अगर दल बदलना है तो फिर अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो तुम कॉन्स्टिट्यूएंसी से जो तुम जीते हो, अपनी जो जीती हुई पदवी है उसको छोड़ो और दोबारा से इलेक्शन लड़ो अगर तुमको चेंज करना है तो। एफिडेविट यानी आपको एक लिखित में देना होगा कि आपकी कितनी आपकी कितनी प्रॉपर्टी है और आपके कौन पास ऊपर कौन कौन से केसेस हैं, ये सब। मैंडेटरी ऑर्गेनाइज जो और उस उस कम्युनिटी के अंदर ही जो छोटे छोटे लीडर्स की बात नहीं सुनी जा रही है, देखो मैंने आपको बताया ना, उनके उनको उनके जो राइट्स हैं उनको हनन हो रहा है छोटे लीडर्स का। तो क्या करना चाहिए कि एक मैंडेटरी होनी चाहिए कि उस पार्टी के अंदर ही इलेक्शन हो, मतलब कोई भी मुद्दा लेना है, कोई भी मुद्दा उठाना है उस पार्टी को, तो उस पार्टी के सारे मेंबर्स ही, जो छोटे मेंबर्स हैं उनकी भी बात सुनी जाए, ठीक है, और उनको भी राइट टू इन्फॉर्मेशन यानी उनको भी इन्फॉर्मेशन दी जाए कि अपन अपनी पार्टी क्या कर रही है, यानी उनका भी इन्वॉल्वमेंट करो उन छोटे लीडर्स का, क्योंकि वो छोटे लीडर्स भी भारत के जनता को अपनी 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 कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हम्म, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। Public participation can also play a very important role in reforming political parties. Explain. Introduction अपन देंगे कैसे पब्लिक कैसे उनको पार्टीज को रिफॉर्म कर सकती है। Legal solution, over regulation and can be control. देखो अगर हम पार्टीज़ को ओवर रेगुलेट कर देंगे तो फिर वो क्या करने, वो क्या कोई ना कोई काट ढूंढ लेंगी उस रेगुलेशन का, इसलिए हम उनको ओवर रेगुलेशन नहीं करेंगे। People can put pressure on political parties, लोग भी उन पार्टीज़ के ऊपर प्रेशर बना सकते हैं कि हमें तुम ऐसी पार्टी नहीं चाहिए, हमें अच्छी पार्टी चाहिए, ताकि पार्टी खुद से अपने अंदर रिफॉर्म करे। And those who want reform join political parties, जिनको रिफॉर्म चाहिए वो खुद से पार्टी के अंदर चले जाएं, तो बाहर से क्यों कोशिश करो, तुम अंदर जाके कोशिश करो।
तुम खुद एक युवा नेता बनो। Long answer type question. What is the meaning of political party and describe the role of political party in the Indian democracy. Political parties क्या होती हैं? एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, ग्रुप होता है लोगों का, या फिर या फिर इसको हम फ्रंट भी कह सकते हैं, जो कि कैप्चर करता है पॉलिटिकल पावर को। कैसे करता है? इलेक्शन में इलेक्शन में भाग लेके और अपने अपने कैंडिडेट्स को किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी पे उतार के, हम्म, ऐसे, ठीक है। इसके फीचर्स क्या क्या हैं? रोल, देखो रोल मतलब क्या, फीचर। आपको इंपॉर्टेंट रोल आ सकता, एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। political parties क्या होती हैं और उसके क्या क्या रोल होते हैं, यानी क्या क्या फीचर्स होते हैं। इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती हैं अपने कैंडिडेट्स को किसी न किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी पे उतार के, और अपनी जो पॉलिसीज़ हैं और जो प्रोग्राम है लोगों के सामने रखती हैं कि लोग कि जनता आप ही हमारी पॉलिसीज़ देखिए, हम आपकी हम आपके काम करेंगे आपकी भलाई का, और आप प्लीज़ हमें वोट दीजिए। हम्म? और play decisive role in the law making process in parliament. Parliament में रोल हमारे लिए लॉ बनाने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ये पार्टीज़। हम्म? अगर ये पार्टीज़ ना होती तो फिर इंडिविजुअली लोग पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्शन में और वो फिर मेजोरिटी नहीं हो पाती किसी भी मुद्दे पे और बड़ा कोई डिसीजन नहीं ले पाते। बताऊँगा आगे। फॉर्म और रन गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट बनाते हैं और रन करते हैं और प्ले अ रोल इन, अगर नहीं बना पाए तो फिर वो यहाँ पे ये क्या लिखता हूँ मैं, अपोजिशन पार्टी का रोल भी प्ले करते हैं। अगर वो पार्टी नहीं बना पाए तो second majority party opposition party बन जाती है। Shape public opinion, public opinion को शेप करते हैं, यानी पब्लिक अपने आप को उनसे एसोसिएट करती है कि हमारी पार्टी है, और पब्लिक के बीच में डिवीजन भी होता है इस कारण से। And why modern democracy can not exist without political parties, explain. Modern democracy क्यों, मैंने आपको बताया ना कि ये अगर मैंने आप मेजोरिटी, देखो अगर ये फॉर्म, ये इस पॉइंट से आपके लिए क्वेश्चन आया कि ये मान लो ठीक है लॉ मेकिंग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है पार्टी, ठीक है क्लियर। अब अगर पार्टी ना हो तो, अगर पार्टी क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है political parties मॉडर्न डेमोक्रेसी में, देखो candidates are elected will be independent. अगर पार्टीज नहीं होंगी, नहीं होंगी तो फिर इलेक्शन तो होंगे, बट कैंडिडेट्स इंडिविजुअली चुने जाएँगे, यानी निर्दलीय नेता चुने जाएँगे। और फिर election represent will be only, जो नेता होंगे वो सिर्फ और सिर्फ अपने को अपनी अकाउंटेबल यानी जवाबदेही होंगे किसके लिए, अपनी अपनी, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों के लिए ही जवाबदेही होंगे, उनका कोई लेना देना नहीं है कि राष्ट्र का विकास हो या ना हो। Represent democracy and agency together gather different views on various issues. अलग अलग मुद्दों पे डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ आएँगे, जिसकी वजह से कुछ एक, एक नया एक पक्का डिसीजन, एक ठोस डिसीजन नहीं आ पाएगा। And brings representation representative through.
Together so that responsive government could be formed. एक अच्छे डिसीजन लेने के लिए, एक रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट बनाने के लिए हमें पार्टी फॉर्म करनी होगी। लोगों के बीच ये जो अलग अलग कैंडिडेट मतलब जो लीडर्स हैं उनके बीच में एक एक मुद्दे पे एक सब एक मुद्दे पे सभी खड़े हों, इसलिए हमें political parties फॉर्म करनी होगी। मैकेनिज्म टू सपोर्ट, देखो जो छोटी छोटी जो स्कीम होती है उनको उनको सपोर्ट उनको उनको गेन करने के लिए भी हमें political parties की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हम डायरेक्टली पीएम से बात नहीं करते, हम बात करते हैं हमारे पार्षद से, विधायक से, इनसे। What are the different parties system and which of these party system among the best. ये टू टू से आंसर नहीं है, ये लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है। मैंने आपके लिए लिखा है कि आप लिखोगे, मैंने सब कुछ एक्सप्लेन तो कर दिया पीछे। वेरी शॉर्ट में देखो, शॉर्ट में देखो, मैंने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। मैं बस रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चंस को बार बार, बस बहुत ईजी है सब कुछ। इतना ईजी और इतना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, चैप्टर है और इम्पोर्टेंट भी है। डिफरेंट डिफरेंट कितने टाइप की political parties होती हैं, इंट्रोडक्शन दो कि political party, political party और डिपेंड करती हैं रीजन पे, या कि necessity is the mother of invention, ये आप लिख सकते हो। वैसे खैर आप इतनी हाई क्लास में तो नहीं है, बट लिख सकते हो। Necessity is the mother of invention. अगर ये अगर political parties का नंबर डिपेंड करता है उस कंट्री पे, अगर उस कंट्री के में डाइवर्सिटी ज़्यादा है तो वहाँ पे ऑब्वियसली मल्टी पार्टी सिस्टम होगा। डाइवर्सिटी अगर मीडियम है तो वहाँ पे टू पार्टी सिस्टम होगा, और डाइवर्सिटी बिल्कुल नहीं है तो फिर वहाँ पे एक पार्टी भी आराम से रूल कर लेगी। हम्म, इंट्रोडक्शन हो गया। And one party system, one party system जिसमें एक पार्टी डोमिनेंस करती है और एक ही पार्टी की शासन होता है। हम्म, और टू पार्टी सिस्टम मतलब जिसमें टसल चलती है कि कौन सी पार्टी जीतेगी। बाकी रीजनल पार्टी भी हो सकती हैं, है या नहीं है गारंटी नहीं है, बट हो सकती हैं, बट उनकी सीट भी कुछ कुछ हो सकती है, बट वो ऐसी कंपटीशन में नहीं होती। कंपटीशन में सिर्फ और सिर्फ दो पार्टी होती है, मल्टी पार्टी में बहुत सारी पार्टी होती हैं और सभी मिलके सभी के बीच में आपस में टसल चलता है। और सभी इसमें क्या है, इसमें इसमें क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होती है, क्योंकि इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होती है। हम्म? Party system is not something any country can choose the its own. मैंने बताया ना आपको, कंट्री खुद से चूज़ नहीं करती है, उस कंट्री की कैसी डाइवर्सिटी है वहाँ पर और कितनी ज़्यादा भिन्नता है वहाँ पर, वो डिपेंड, उस पर डिपेंड करता है। ठीक है। What are the major challenges which which of the political parties face in the present era. अभी के समय में political parties कौन कौन से बड़े बड़े चैलेंजेस झेल रही हैं। हमने इस बड़े टॉपिक, एक बड़े क्वेश्चन का हमने एक सब क्वेश्चन देख लिया था, इसमें कहाँ गया ये रहा, हमने सब क्वेश्चन देखा था इसका। अब हम एक बड़ा क्वेश्चन देख रहे हैं, क्या क्या प्रॉब्लम सेव सहती हैं political parties. ये देखो, उनके अंदर जो छोटे छोटे लीडर्स हैं उनकी राइट्स को डिनाई करा जा रहा है और उनकी बात सुनी नहीं जा रही, और बड़े बड़े जो लीडर्स हैं वो ही अपना अपने में डिसीजन तय कर लेते हैं। वो बोल देते हैं कि अरे सुनो सुनो, तुम लोग मेरे के पार्टी के मेंबर हो ना, छोटे छोटे नेता हो, सुनो सुनो, मैं जो बोलूँगा तुम उस पर हाथ हाथ उठा देना, बस मेरी चलेगी। डायनेस्टिक सक्सेशन मतलब क्या कि राहुल गांधी अपने पित, अपने माता पिता जो भी थे उन्होंने अपनी अपनी पार्टी की लीडरशिप राहुल गांधी को पकड़ा दी। अब वो योग्य है नहीं है मैं नहीं जानता, बट ऐसा कभी कभी होता है कि योग्य शासक अयोग्य शासक, अब दे अब मोनार्की में अटेंड कर लो कि जो ऐसा थोड़ी हो सकता है राजा योग्य है तो कि उसका बेटा भी योग्य होगा।
एग्जाम्पल दिया मैंने, बट जो डायनेस्टिक सक्सेशन ऐसी चीज़ें देखी जाती हैं जिसमें पार्टी की लीडरशिप अब उनके जो पार्टी के लीडर हैं उनके बच्चों को मिलती है, ना कि किसी योग्य मेंबर को। मनी एंड मसल पावर, यानी कोई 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 लोग जिनके पास बहुत पैसा होता है, पार्टीज उनको सपोर्ट करती हैं, उनको टिकट दे देती हैं। और decline in meaning of fair choices, यानी फेयर चॉइसेस नहीं होंगी, यानी फेयर चॉइसेस यानी आप मुझे डकैत को वोट दूँ या चोर को वोट वोट दूँ, बात तो एक ही है। हम्म? और डिस्क्राइब द एफर्ट्स ऑफ, चलो ठीक है, यही बात सुनो, एंटी डिफेक्शन और ये एफिडेविट और ये पार्टी के अंदर इलेक्शन, मैंने आपको तीन चीज़ एक्सप्लेन करी थी। ये देखो, ये कुछ सजेशन है जो कि आपको करने चाहिए, जैसे कि वन थर्ड सीट रिजर्व कर दो वुमेन के लिए, क्योंकि महिलाएँ करप्ट कम होती हैं। जी हाँ, अब आपको ये नहीं लिखना, आपको ये लिखना है कि महिलाओं के विकास के लिए, हाँ, और स्टेट फंडिंग इलेक्शन, ताकि कोई पार्टी, बड़ी पार्टी अपने पानी की तरह पैसा ना बहा दे इलेक्शन में, और छोटी पार्टीज कम इकोनॉमिकल पावरफुल हैं तो फिर वो सप्रेस हो जाए, ऐसा ना हो। और law should be share regulate the internal affairs, तो पार्टी के अंदर जो चीज़ें हो रही हैं उनको लॉ के द्वारा रोका जाए। धन्यवाद। हम अब आपके लिए मैं शॉर्ट्स में अपलोड कर दूंगा सारे आंसर्स, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।